Intel MMX Architecture MMX यानि की Multimedia Extension अब इसमें देखिए MMX क्या होता है यह तो हम introduction कर चुके हैं 2D और 3D images को improve करने के लिए MMX Architecture यूज़ किया जाता है हाँ जैसे कि हम जानते हैं Pentium में total 8 general purpose floating point unit registers होते हैं जैसे कि हमने last topics किये थे 8048 जिसके उनके architecture किये थे उसमें जो floating point unit कुछ इस तरह की होती थे यह आप कर चुके हैं जो previous Pentium के नहीं है यह 8048 जिसके हैं तो इसमें जो मेंटीजा की वह 64 bit की थी exponent थी और sorry मेंटीजा 68 bit की थी और exponent 16 bit की थी लेकिन Pentium में यह 64 bit की होती है जो मेंटीजा होती है यह सिर्फ फ्लोटिंग point unit का है MMX का नहीं है यह जो फ्लोटिंग point unit का architecture शो किया गया है देखें इसमें क्या होगा जो फ्लोटिंग point operation होते हैं वो तो 64 bit यूजमेंटीजा के लिए यूज होते हैं और उसके इलावजे 16 bit rest होते हैं वो exponent के लिए यूज होते हैं जो Intel MMX instruction है वो फ्लोटिंग point unit के resistors को ही यूज करती है इसलिए मैंने इसमें फ्लोटिंग point unit का यह आर्टिक्ट्ट्चर दिखाया है क्योंकि यह सिर्फ floating point resistors को ही use करती है MMX resistors as the MMX resistors जिने यूज किया जाता है और यह जो MMX resistors होते हैं यह सिर्फ 64 bit menti sa portion को ही use करते हैं यानिकि सिर्फ इतने portion को ही use करते हैं यह menti sa को portion होता है एक्स्पोनेंट का पोश्चन होता है देखिए 20-30 को शोग कर रही है और यही रिजिस्टर स्पॉर्टिंग पॉय्ट यूनिट के लिए भी यूज होते हैं और सेम रिजिस्टर MMX रिजिस्टर मृटिमेडिया एक्स्टेंशन रिजिस्टर के फॉर्म में भी यूज है जो यह रिजिस्टर होते हैं स्टोर करते हैं MMX उपरेंट्स को यह कह सकते हैं कि जो mmx जो प्रोग्राम होते हैं विर्चुल होते हैं और इसमें 8नrg रिजिस्टर होते हैं जो जो थार एक 64-bit पे होगे देखिए इसमें क्या होगा अब कॉश्चन यह होता है कि एक प्रोग्राम और वही रिजिस्टर फ्रोटिंग पॉइंट रिजिस्टर के फॉर्म में भी यूज हो रहे हैं और MMX रिजिस्टर सोरेज के लिए भी यूज हो रहे हैं यहनि फ्रोटिंग प्रोग्राम में फ्रोटिंग पॉइंट रिजिस्टर के लिए भी यूज हो रहे हैं इस कंडिशन में क्या होगा कि देखिए सेट ओफ रिजिस्टर जो कि फ्रोटिंग पॉइंट रिजिस्टर के लिए संप प्रोग्राम में ही इसको perform करवाने के लिए क्या होता है eder mucho क्लियर करना पड़तार वऄ इक instruction से जो होती है E-M-M-S instruction देखिए जो क्या करेगी जो की empty करेगी MMX stack को और empty होने के बाद वो floating point के लिए data को store करने के लिए ready हो जाता है और फिर जब floating point के काम खतम हो जाएगा floating point use हो जाएगा फिर उसके बाद same instruction के थूँ E-M-M-S instruction के थूँ फिर उन रिजिस्टर को फिर से clear किया जाता है ताकि उसे MMX क्या कर सके ओप्रेंट्स को store करने के लिए यूज किया जा सके अब execution के बाद इस तरह से यह दोनों same purpose के लिए यूज की जाते हैं जो रिजिस्टर है थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो आप और वीडियो के लिए हमारे चैनल Learn and Grow पे सब्सक्राइब कर सके हैं थैंक यू